तो आज हम जाने वाले हडसर पोट तो हडसर पोट जाने के लिए जो रोड है तो वो मानिक दो डैम से होके जाता है और हडसर आने के लिए आपको पहले जुन्दर आना पड़ता है और जुन्दर से आप मानिक दो डैम के रोड से आगे जा सकते हो तो बेसिकली जो जिवधन, हडसर, प्रसननगर और शिवनेर ये सारे फोर्ट है तो वो उस टाइम पे नानिगर्ट का जो ट्रेडिंग रूट है उस पे नज़र रखने के लिए इस्तिमाल किये जाते हैं तो अभी जो है हम मानिगडो की डैम तक पहुच गए है तो नाश्ता खतम करते हैं और चलते हैं फिर मानिगडो डैम के रास्ते से शिवे चिवाडी, राज़ूर, हडसर इन गाउ से आगे बढ़ते हुए हम पहुच जाते हैं पेठी चिवाडी जो हडसर फोर्ट का बेस विलेज है तो मानिगडो गाउ से आगे आने के बाद आपको पेठी चिवाडी नाम का इक गाउ लगता है और यहां से आपको अंदर जाना है तो अभी हम पेठी चिवाडी गाउ से आगे आ गए है यहां पे आपको कुछ गाड़िये पार्क दिखाई देगी और यहां से हमें आगे जाना है यहां पे दो-तिन दिन से बहुत ज़्यादा वारिश हो गई है और उस वज़े से रोड बहुत ज़्यादा स्लीप रही हो गए बहुत ज़्यादा किछड़े आप देख सकते हो तो यहाँ पर अगर आप आ रहे हो तो बहुत संबल के चलना है तो कभी खेतों की बगल में से, कभी की चड़ में से, तो कभी हर्याली के बीच में से और इन छोटे छोटे जर्नों को पार करते हुए हम पहुच जाते हैं महादेव जी के मंदिर के पास रास्ते में आते हुए आपको एक चोटा सा महादेव जी का मंदिर दिखाई देगा वहाँ से आगे आते ही आपको ऐसे जंगल के रास्ते से आगे होके आना है और आपको ऐसा बोड दिखीगा तो ये बोड से आगे हमें जाना है तो इस बोड के साथ-साथ यहाँ पर और एक बोड होता है जिसे हमें ये पता चलता है कि हडसर फोड का और एक नाम है परवदगर्ड 1636-37 के दौरान चत्रपती शिवाजी महाराज इनके पिता शाहाजी राजे इनके द्वारा मुगलों से किये गए माहुली तह में भी इस कीले को शामिल किया गया था एक संस्कृत का अव्यगरंथ में लिखा गया है कि चावर्ड, हरिशंद्रगर्ड, महिश्गर्ड और हडसर इनकी लोगों छत्रपती शिवाजी महाराजिनों ने जीता था और कीले का परवदगर्ड नाम भी इसी दौरान रखा गया होगा तो हमने बहुत चारा जंगल का और पहाड का रस्ता कवर कर लिया है आपको यहां से दिखा ही नहीं देगा पर हमने वहां पर गाड़ी पार्किया है और यहां से आगे सीडियों पर रस्ता शुरू होता है तो चलिए चलते हैं 1670 के सेल हर जीत के बाद शिवराय ने हरिश्चंद्रगर्ड जिवधन के साथ हर सर कीला भी जीत लिया और फिर 1702 में यह कीला औरंग जेप के पास चला गया यहां से लंपी सीडियों का रस्ता शुरू हो रहा है और आगे गेट जैसा कुछ है तो वहां पर जाके देखते हैं यह वहां पर क्या है एक्जाक्ति चलिए चलते हैं फिर 1748 में मराठो ने इस कीले को फिर से जीत लिया और 1818 में ब्रिटीशों ने जुन्नर के आसपास की कीलो पर कबजा कर लिया आप को यहां से उपर आने के बाद आपको यहां पर फोर्ड का मैप दिखाई देगा और यहां से आगे जाने के बाद आपको महादर वजा लगेगा तो यह किले का फॉस्ट गेट है यानि महादरवजा है और इसकी खाजियत यह है कि यह दरवजा और उसके आगे के जोगी स्कट्स है वो सारे एक ही पत्थर में बनाई गई थे महादरवजा और उसकी आगे की सीडियों को एक ही पत्थर में बनाया गया है और इसलिए इसे मोनोलिथिक स्टोन का आफ गेट भी कहा जाता है तो अभे हम महादरवजा से आगे आ गए है तो यहां से थोड़ी सीडियों चड़ने के बाद हम की ले के उपर पहुँच जाएंगे महादरवजा से आगे बढ़ते हुए हमें फिर से एक मोनोलिथिक स्टोन स्ट्रक्चर दिखाई देता है यह सीडिया आप देख रहे हो यह सारी एक पत्थर में बनाई गई है तो सीडियों से आगे बढ़ते होए हम केले के दूसरे तरवेजे पहुच गए है महादरवजा और दूसरा दरवजा मध्यय यूगिन वास्तुकला का एक बहतरी नुधारन है दूसरे दरवजे से आगे बढ़ते हुए फाइनली हम कीले के उपर पहुच जाते हैं अभी हम कीले के उपर पहुच गया है और यहां से मानिक डोड़ा हैं का व्यूप उचिस तरीके से दिख रहे सीडियों से ऊपर आते ही आपको यहां पर पानी की टाकिया दिखाई देंगी तो अभी हम आकी जा रहे और कीले का जो मेर अट्रेक्शन है कुछ तोफे रखी गई है और एक महादेव जी का मंदिर है तो हम वो देखेंगे 15 एप्रिल 2021 कीले की कमानी टंकी को कुछ लोग साफ कर रहे होते हैं और तभी उनको यहां पर यह तोफे मिल जाती है और तब से इन तोफों को यहां पर प्रिजर्व करके रखा गया है इन में से एक तोफ मकरमुक की है तोफों से आगे चलके हम आ गए है यहां पर आपको पानी की एक टाकी दिखाए रेगे जिसका नाम है कमानी टाकी तो कमानी टाकी के उस तरफ है धान्य कोठार और इस तरफ शिव मंदिर है तो हम पहले जाएंगे धान्य कोठार देखने और फिर चलेंगे शिव मंदिर द अनाज को प्रिजर्व करने के लिए किया जाता था महाराश्रमें कई किलो पर हमें शिव जी का मंदिर दिखाई देता है ऐसा कहा जाता है कि ये मंदिर उस जमाने में यहाँ पर आने वाले विजिटर्स और कीले के निवासियों के लिए बनाया गया था तो ये है महादिव जी का मंदिर और जो खुंटि के वाट कहते हैं तो वो थोड़ा सा आगे जाने के बाद यहाँ से दिखाई देती है तो वीडियो का हम यही एंड करते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आ है तो लाइक और शेल जरूर करना और सब्स्राइब करना मत बूलना ओके बाई